हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। ESIC UDC mains जिसका एग्जाम थर्टी ऑफ अप्रैल को आप लोगों ने अटेम्प्ट किया, आप में से बहुत से लोग ये पेपर अटेम्प्ट किए और उनके पेपर अच्छा भी गया। आज ये पेपर हुए हुए अराउंड एक महीना हो गया, थर्टी ऑफ मई है आज, लेकिन पेपर का ना Result का कोई अता पता है कि कब तक आ सकता है और ना ही यूएसआईसी की तरफ से कोई अपडेट है कि Result हम इस तारीख को आउट कर देंगे। क्या होता है कि पेपर जब आप लोग दे देते हो, हम भी जब आपके जैसे पेपर देते थे, कहना आसान होता है कि आप दूसरे एग्जाम के लिए फोकस करो, ये करो वो करो, लेकिन प्रैक्टिकल में क्या होता है ना, वो बैक ऑफ the mind वो चलता रहता है कि सर Result कब तक आएगा, Result आ जाए एक बार देख ले यार, पास हो जाए तो बहुत अच्छा है, फेल हो जाए तो फिर क्या है, दूसरे एग्जाम के लिए पढ़ते हैं। तो देखो पिछले साल का जो सिचुएशन था, अगर मैं प्रैक्टिकल सिचुएशन के ऊपर बात करूँ तो पिछले साल जो सिचुएशन था, ESIC ने प्री कर, कंडक्ट करवाने के बाद जब मेंस कंडक्ट करवाया था और मेंस का Result आपका अराउंड 20 टू 23 डेज़ के अंदर दे दिया था, ठीक है, जो स्टैंडर्ड प्रैक्टिस था। लेकिन इस साल क्या ट्रेंड जा रहा है ना, इस साल ज़्यादातर जो Result हो रहा है ना, आईबीपीएस एग्जाम के जो Result हो रहा है, मतलब सारे एग्जाम के कंडक्टिंग बॉडी तो आईबीपीएस ही है, तो आईबीपीएस अराउंड इस साल थोड़ा टाइम ज़्यादा ले रही है। तो अभी एक महीना हो गया ESIC UDC का मेंस कंडक्ट करवाए हुए। हमने mts में भी देखा था, थोड़ा सा टाइम लिया था इन्होंने Result आउट करते हुए। तो अगर मुझे जो लग रहा है अभी इस सिचुएशन के ऊपर खड़े होकर, जो इस टाइम में मुझे लग रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा Result आपका उतना डिले अभी, क्योंकि एक महीना हो चुका है, अभी उतना डिले करेगी नहीं आईबीपीएस। मैक्स टू मैक्स आपका Result आपको या तो 3-4 दिन में देखने को मिल जाएगा, ज़्यादा अगर डिले होता है तो 6 या 7 तारीख के अंदर, जून महीने के, ज़्यादा अगर डिले भी होता है ना तो 6 या 7 तारीख के अंदर आपका इसका Result देखने को मिल जाएगा, पक्की बात है, उसके ज़्यादा डिले करेगी नहीं आईबीपीएस, ठीक है। ESIC का Result आउट कर देगा और ESIC ये अपना Result तो अपने वेबसाइट पे आउट करेगी, कट ऑफ वगैरह सब आपको वहाँ से पता चल जाएगा। आपको अभी क्या करना है कि आप जो ये वीडियो देख रहे हो, कमेंट में जाओ, एक बार बताओ कि आपने कौन से स्टेट से अप्लाई किया था, आपने कितना अटैम्प्ट हुआ आपके, और आपको क्या एक्यूरेसी और क्या चांसेस लग रहे हैं आपके, ठीक है। तो ये बताओ ताकि दूसरे जो आपके कंपटीटर है ना उनको भी पता चले कि उनका पेपर कैसा गया, वो भी अटेम्प्ट करेंगे, वो भी अपना अटेम्प्ट बताएंगे। जाते जाते एक बात बता के जा रहा हूँ, संघर्ष जितना लंबा और कठिन होगा, संघर्ष जितना लंबा और कठिन होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी, जीत उतनी ही बढ़िया होगी, ठीक है। तो आप लोग पढ़ते रहो, अच्छे से पढ़ो, मन लगा के पढ़ो। ये वीडियो इतना तक ही था। Tata, bye bye, take care.